नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel total ज्ञान में। दोस्तों, यह धनतेरस का त्यौहार आपके लिए खुशियां लेकर आएगा। जी हां दोस्तों, इस धनतेरस को आपके अमीर बनने के योग दिख रहे हैं। अगर आप इस समय पति पत्नी के साथ आपसी संबंध रखते हैं और ये समय आपकी किस्मत को चमका सकता है। ये ऐसा कौन सा समय है जब पति पत्नी के आपसी प्रेम संबंध आपको करोड़पति भी बना सकते हैं। तो दोस्तों, यह जानने के लिए आप यह आज का वीडियो आखिर तक जरूर देखते रहें। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप वीडियो को लाइक जरूर कर दें। आप हमारे चैनल Total Gyan पर नए हैं तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको हमारे चैनल के माध्यम से वास्तुशास्त्र, chanakya niti, हिंदू धर्म शास्त्रों और भगवान श्री कृष्णा की कर्षणवाणी के वीडियो सबसे पहले देखने को मिल सके। दोस्तों, अगर आप चाहत रखते हैं कि आप अमीर बने, आप चाहते हैं कि भगवान कृष्णा आपकी हर उम्मीद को कामयाब कर दे, तो आप कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिख दें। दोस्तों, धनतेरस का त्यौहार हिंदू धर्म शास्त्रों में बड़ी पवित्रता के साथ मनाया जाता है। धनतेरस के दिन लोग नए नए कपड़े खरीदते हैं, लोग नई नई वस्तुएं खरीदते हैं, इस वजह से कि ये नई चीजें और नई वस्तुएं घर में सुख समृद्धि लाने का काम करती हैं। हिंदू धर्म शास्त्रों के अनुसार chanakya जी कहते हैं कि धनतेरस पर खरीदा गया सामान दिन दोगुनी और रात चौगुनी तरक्की देता है। इस वजह से दोस्तों, आज हम आपको chanakya niti के माध्यम से बताने वाले हैं कि अगर आप धनतेरस के दिन इस समय संबंध रखते हैं तो आपके अमीर बनने के योग बहुत ज्यादा है। दोस्तों, धनतेरस का त्यौहार माता लक्ष्मी और धनतवरी जी के रूप में मनाया जाता है। धनतेरस जी को धनवंतरी जी भी कहा जाता है। ये ऐसे देव हैं जो धनतेरस के दिन लोगों को अमीर बनाने का काम करते हैं। जी हां दोस्तों, जैसे शनि देव क्रूरता का प्रतीक माना जाता है, वैसे dhanteras अमीरी का प्रतीक होता है। dhanteras को लोग शुभता का रूप देते हैं। dhanteras के दिन ऐसे काम किए जाते हैं जिनसे कि घर की दरिद्रता और गरीबी को मिटाया जा सके। इस वजह से दोस्तों, अगर आप भी भगवान श्री कृष्णा के सच्चे भक्त हैं और आप अपने घर की गरीबी मिटाना चाहते हैं तो दोस्तों आपको dhanteras की रात को अपने पार्टनर के साथ संबंध रखने का जो समय है वो रात्रि के 12 बजे से लेकर 1 बजे के बीच का है। बाकी समय आप पवित्र रहें और अपने साथी के साथ इस समय संबंध रखने के बाद आप स्नान कर लें। दीपावली के पावन अवसर पर अगर आप अपने शरीर की साफ सफाई का ध्यान रखोगे तो देवों के देव महादेव और माता लक्ष्मी भी आपसे खुश रहेगी। तो दोस्तों इस बात का आप खास ख्याल रखें और आप अमीर बनना चाहते हैं तो आप dhanteras के दिन गरीबों की सेवा करें, गरीबों में धन दौलत बांटें, जितना हो सके उतना बांटें। dhanteras के दिन अपने बही खातों को नया करें और dhanteras के दिन जितना हो सके दान करें। जितनी आपकी हैसियत है अपनी हैसियत के मुताबिक दान करें। माता रानी आपसे रुष्ट नहीं होगी, आपको आपका जो भी फल है वो आपको फल मिलेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारे चैनल पर ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो सबसे पहले देख सकें।